नमस्कार, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खबर। सलमान खान ने KRK के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई की मांग की, कहा आश्वासन के बावजूद कर रहे अपमानजनक कमेंट। सलमान खान और स्वघोषित फिल्म क्रिटिक कमाल राशिद खान के बीच का विवाद लगातार चर्चा में बना हुआ है। सोमवार को सलमान ने कोर्ट में एक आवेदन देकर KRK के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई करने की गुजारिश की है, क्योंकि उनके खिलाफ न बोलने का वादा करने के बावजूद वे लगातार उनके खिलाफ अपमानजनक कमेंट कर रहे हैं। सलमान ने यह याचिका मानहानि के उस मुकदमे के तहत दायर की है, जिसमें उन्होंने उनके बिजनेस, फिल्मों और दूसरे प्रोडक्ट के बारे में किसी भी तरह का कंटेंट बनाने से रोकने की मांग की है। वहीं KRK का दावा है कि सलमान खान ने मानहानि का केस उनके द्वारा राधे :योर मोस्ट वांटेड भाई के निगेटिव रिव्यू की वजह से किया गया है, जबकि सलमान की लीगल टीम ने एक बयान जारी करते हुए इस दावे को गलत बताया था। टीम का कहना था कि KRK के खिलाफ यह केस इसलिए किया गया है क्योंकि उन्होंने सलमान को बदनाम करने के उन्हें भ्रष्ट बताया है और उनकी संस्था बीइंग ह्यूमन पर धोखाधड़ी और पैसों की हेरफेर का आरोप लगाया है। ये थी आज की खबर। और खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।